उत्र परदेश के जिला मुराधाबाद नेशनल हाई वे आगरा मुराधाबाद थाना बिलारी के पास बड़ा हाथसा होने से चल गया जानकारी के नुसार गाउं फतेपूर नथा में बिलारी से चंदोसी जा रही रोडवेस बस ने आगे चल रहे ट्रक में पीछे से जोरदार टक्कर मार दी जिसमें एक दर्जन से जादा लोग घायल हो गए हैं घायलों को बिलारी समुदा एक स्वास्थे केंद्र लाया गया है यहां उपचार के बाद उनको जीला स्पताल रैफर कर दिया गया है जिन में से एक मासुम सही 6 लोगों की हालत गंभीर है दरसल मामना मुरादा बाथाना बिलारी नेशनल आगरा हाईवे का है यहां पर आज मोसम खराब होने के कारण बारिश्व तेज हवा चल रही थी जिसके चलते मुरादा बास से चलकर रोडवेस बस चंदोसी जा रही थी और गती अधिक होने से अन्यंत्रित होकर एक ट्रक में जागुसी इस हाथसे में रोडवेस बस के परकच्छे उड़ गए जिसमें बैठे कई यातरी गंभी रूप से घायर हो गए गटना के बाद वहाँ पर चीक पुकार मच गई जिसे सुनकर आसपास के लोग खेतों में काम कर रहे हैं तूरंत ही मोके पर पहुँचकर लोगों को निकाला और पुलिस को सूचना दी सूचना के बाद शेतर अधिकारी महिंदर कुमार शुकल ओवर थाना अध्यक्ष गजेंदर तयागी फोर्स के साथ मोके पर पहुँचकर एंबुलेंस की ववस्था कर घायलों को बिलारी सामुदा एक सास्थे केंद्र ले जाया गया यहां उप्टार के बाद लगबग छे लोगों को जील आस्पतार रैफर कर दिया गया है जिनके विपिन अंगों में चोटे हैं अधिर्टा गया इसमें कितने गायले कितने सीर्यास हैं एलारे पास सीवार्य पे छे मरी जाएथे जिसमें से चार पो हमने रेफर किया है जिनके विबिन अंगों में चोटे हैं नहीं तथा फ्लेक्टर है सीरियेस भी है उसमें एक बच्चा उनने रैफर किया गिले अधिम एक्सिडेंट वहा है क्या पूरा मामला क्या है कितने खाइले से इसमें पांश लोग जाने खाइल है जिने से जोटे हैं कुछ नहीं कि कि अबने तृप पाफ नोगों को जिलास पता है जिलवेश प्राव को चार पर वाद तृप सर ड्राइबर को क्या रहे है रासत में लिया बस के अब यह जाए जाए जैसे कि बता जाता है कि ट्रुक फरार है कि उसका नंबर कोई ट्रेस हुआ है। आज गराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।